काइज अभी हम लोग पहुंच चुके हैं खुनी नाला के पास और मैं इस जब खुनी नाला के बारे में सुनता हूं ना तो मुझे बहुत शिवरिंग्स ही हो जाती है क्योंकि यहां के बहुत सारे किस्से सुने हैं मैंने तो उसकी वज़े से थोड़ा बहुत डर लगता है म ना बॉलो यहां नहीं बॉलो खरी है मुझे डर ब क्रवश आतर ब एक दिधा लिक नाला के यहां पर यसाव झालता है की जब बने को ने कर दो यह जहां बचाते की यहां एकर बगभ कर दृस्टा की जो दिका की यहां तो र southwest ब मंदी लेक इंग आ José श्रॉप लेग या था, बंदी लेग या था, गुंता फिरता हम आपको लेगे कहा वहा है यह जबता हो अशे मतलब दोस से बढ़का गल्फेंट हो गया वह है चलो अच्छी बात तो आजड़ा की बात है अराना साब गुड मॉर्णिंग है गुड मॉर्निंग हम पूरी रात बटकते रहें, लेकिन किसी ही होटल वाले ने दर्वासा नहीं कोला, तो जिसकी वज़े से हमको रुकना पड़ा गाड़ी में ही, और अभी हम लोग है, यह हमारे राइट साइड में है, डल लेक रहे, तो आभी आट बच चुके हैं, हम निकलते हैं, और एक न च्री रोड है, भैसाब, अपनी पॉल पे फोकस करो, जील के चक्कर मत कट वाओ मुझे, पंदर मां चकर चल रहा हैं, यह सच में मुझे समझ नहीं हारा, क्या कर रहे हम, कर क्या रहे हम, जा किदर रहे हम, आधा जी हम जा किदर रहे हम, यह ना आता ना पता बस दबे जा आपको लेकर आपके आपको लेकर भाता है। व्हें सिर्चाओं अलम्ट है। 163 परपड़ा आपको कर तक दो से अंशे हैं। इसके मतलब तो से बढ़की गल्फेंट हो गया है। उस से मथे में गूबरे हैं। ज हम रहे हैं। आपको लेकर निया है। चलो अची बात है अभी ओस्ता कैट वेशे कोफी मुगाली जमने दो थुट दिर में ओर आने वाला है गाइस मैंने आप से पहले ही का था था कि भाई को कौफी कहां दिखे सबसे पहले कौफी ओर्टर होता है बागी चीज़े होती ही बाद में और यहां पर आने के लिए हमने कम से कम 30-35 km पहले हम घुमें फिर जाके हम इस कॉफी स्टेशन पर पहुंचें वैसे तो मुझे कॉफी पसंद दी है लेकिन भाई ने ओर्डर करी लिए तो कॉफी पिएंगे अब डल लेके आपने कम से कम 10 चकर लगवा दिये हैं तो अब मार्णा होले हैं यख़ जो वाल को फरनी प्रांड़ा माती यख़ जो देहीं मुंच हो प्रांड़ मुछ बादर प्याज अन वोले लोग anterior कर लोग शांसरा ब्रेक फाष्ट आप कहा से हैं आप नहीं को प्याद बोला है यह कांदा आप कांदा बोलते हैं अच्छा गाइस ब्रेक्फास्ट हो चुका अपना एक एक प्रांथा देही एंड छोले कल शाम 8 बजए से डॉब कर रहा हूँ स्टिल अभी तक सिर्फ मॉणिंग में दो गैंट का रस्ट लिया था हम नहीं तो शाम आठ बजे से लेकर अभी तक हम कंटिनीसली चले जा रहे हैं चले चा रहे अब हम डाल लेग से निगल चुके हैं बन्याल की और हमारे जो वीवर से वो जाना चाहेंगे कि इस रोड पर अभी हमें इसकी विशेश्चता है क्या है क्या इसकी इंपोर्टेंस है क्यों इतनी वाइड दिखरी मुझे यह जैदा रोड कम हवाई पट्टी ज्यादा बोले दो यहां पर अमर्जेंसी लेंग करा सकते हैं मतलब इन केस कभी अमर्जेंसी हो जाती है के जेट वगरा उतारने हो तो उसके लिए यह हवाई पट्टी बनाएगे यह बहुत बहुत आना लगी है क्योंकि मॉर्निंग में हमने सब एक एक प्रांटा काया है किते बजी खाय रहा है कोई सब्सक्राइब नौ मुझे और अरुन बाइग यहां कितनी भारी हो चुकिती नश्यली आंके हो चुकिये क्योंकि कल रात से हम बिल्कुल भी नहीं सोयें कल सब्सक्राइब कर रहे हैं सिर्फ दो गंटे सोय थे लेकिन वह सोना नहीं हुआ अनन तन आगे पहुंच चुके हैं खाना खा लेते हैं कि रागे कर सफर गंटे नियुकरते हैं गाइज इस घर का जो डिजाइन है काफी खुबसूरत है लेकिन खुबसूरती की साथ-साथ में एक गलत काम कर दिया है जो है यह यह आपको पिलर दिख रहा है यह पिलर नहीं बलके यह एक अलेक्ट्रिक पोल है जिसको यूज किया गया है अपने घर में तो मेरे ख्याल स यह गलत बात है चलिए कोई बात नहीं इसे इनका अपना मस्ता है हम खा लेते हैं खाना जो बटर हम लेकिया थे वो कहां पर लेख यहां से बेस हो जाएगा अब जो मस्ता यहां पर आएगा वह उदर नहीं आएगा ना उद्धर बटर हो दागर में यह देख लो राना साब सो चुके हैं खराटो की फूकार रामबन में पहुंच दिये हैं अभी हम बनिहाल में हैं और राना साब के खराटे रामबन में पहुंच रहे हैं जब से हम शेनगर से निकले हैं तब से कहीं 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 जाम मिल राम को फिलाल अभी हम रिंगते पहुंचे हैं बनियाल में और यहां पर भी अच्छा कासा जाम है एक जाम तो गाडियों का है और दूसरा जाम इन बेट बक्रियों का तब ही तो हमारे रहना साब कहते हैं कि जित जित गुजर की बक्रे लगेगी वह अलागा गुजर गा की तर्फ прекрасि आपको कोईपर नहीं है कि हम लोग कैसे पहुंच रहे हैं कोई जाम है यख कुछ है अब ही आप पहुनचे हैं और इनके खराटे पहुंच रहे हैं रम्बन में तो बटोंचे के ऐदूंपूर अगर तो इनके खराटे सुनाइ। जाम इतना लगा हुआ है लेकिन हमारे आगे आगे एक ट्रैफिक की गाड़ी चल रही है तो उसका सहरा लेते हुए हम उसके पीछी बीचे चल रहे है तो हमारा काम भी बन रहा है साथ साथ में बाकि आप देख सकतो कि मेरे लेफ्ट साइड में इतनी लंबी कतार लगी हुई गड़िए गड़िऊंगी जै माता दी काईज अभी हम लोग पहुंच चुके हैं खुनी नाला के पास और मैं इस जब खुनी नाला के बारे में सुनता हूं न तो मुझे बहुत शिवरिंग्स ही हो जाती है क्योंकि यहां के बहुत सारे किस्से सुनें मैंने तो उसकी वज भी ते किस्से से महा दिखें ए लिच्टाने सांथा से मुझे तुकूb अफर्ऊ कन छी करूए बहूं सारी विडेशन को यहींथता है कि यहां इसा होता कि को जो डिरेशन को आए दिखाए कि यहां पर लेडी डिरेशन ने दिखाता है वही भी लेडी हो गए यहार रास्ता है वासी कुछ भी कुछी सर्प दिखता है तो बंतर रास्ते भी चला जाता है तो असा सुनने में आया है तो क्या कह सकते हैं उपरवाला क्यार करें अपरवाला क्यार रखें सब अच्छा रखें एक तें क्या होते हैं माता दी गाइज कल साड़े आठ बजी हमें आपने जहर्नी स्टार्ट की थी और अभी बज़ने साड़े नौ तकरीबन 24 गंटे से उपर हो चुका है 25 गंटे ट्रेवल करते हु हमें ऐसे तो हमारा सपर मॉर्निंग में इस्टार्ट हो गया था लेकिन विलाव की शिरुवात क आपने शाम साड़े आठ बजे मोटा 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 के हैं तो संसे अठेटीस गंटे से हम बिल्कुल ड्रेवल कर रहे हैं अभी भी मुझे लगता है कि डेट यह दो गंटा लग जाए हमको घर पहुंचते पहुंचते यह भाई सब खराटे मारे थे यहां पर मैंने आपको द बिल्कुल गंटे ने कल से स्टेडिंग तक नहीं बढ़ा है बस यहां पर स्वया हुआ है सीड डॉन कर देता है बंदा और खराटे इतने बजते हैं कि मत पुछे देखो चलो हम ऐसा करने वाले हैं आप हम पहुंचुके मातराणी के मंदिर में जो है आपने बटोट से थो नया विलोग लेके तब तक के लिए नई जर्नीवे तब तक दीजिए हम तोनों को इजाज़त शुब्रात्री जय मत दिए